हेलो दोस्तों, टेक आईटीआई में आपका स्वागत है। दोस्तों, iTi 2nd Year जो एग्ज़ाम हो रहा है अभी फ़िलहाल, जो बैक पेपर और सप्लीमेंट्री का, उसका हम एनालिसिस कर रहे हैं, जो कि 20 December का पेपर आया था। उसमें कुछ बच्चे भेजे थे कि सर ये ये क्वेश्चन आया था, तो उस क्वेश्चन को हम एनालिसिस कर रहे हैं। तो पास होने के लिए एक बार ज़रूर इसे देख लें, क्योंकि आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो प्रीवियस क्वेश्चन ज़रूर देख लें, हो सके तो ये क्वेश्चन मैच कर जाए, जो कि ऑनलाइन एनालिसिस क्वेश्चन है, तो एक बार इसे जरूर देख ले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन दबा दें। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर देख लीजिए, ये क्वेश्चन एक आया था जो कि दिया गया है कि डीसी जनरेटर का एक भाग का क्या नाम है। ए है स्टेटर, दो है ध्रुव कोर, सी है पोल शू और डी है योक फ्रेम। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अगर डी मारे हैं तो आपका आंसर सही होगा। नेक्स्ट है, डीसी जनरेटर में इंटरपोल कैसे जुड़े होते हैं? ए आर्मेचर के श्रृंखला में, बी आर्मेचर के साथ समानांतर में, सी शंट फील्ड के साथ श्रृंखला में, डी शंट फील्ड के साथ समानांतर में। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए आर्मेचर के साथ श्रृंखला में। दोस्तों अगर आप इसमें से कोई अगर देख रहे हैं जो क्वेश्चन एग्जाम देने गए हैं, अगर आपका क्वेश्चन मैच कर रहा है तो नीचे कमेंट में जरूर बताएं। नेक्स्ट है, जनरेटर में ब्रश बनाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? ए स्टील और ग्रेफाइट, बी कार्बन और ग्रेफाइट, सी ढलवां लोहा और ग्रेफाइट, डी एल्युमिनियम और ग्रेफाइट। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी कार्बन और ग्रेफाइट। नेक्स्ट है, डीसी जनरेटर में क्या प्रभाव होता है अगर इसे लंबे समय तक बंद रखा जाए? यानी डीसी जनरेटर को अगर हम लंबे समय तक बंद रखते हैं तो क्या होता है? ए फील्ड कॉइल का प्रतिरोध बढ़ जाता है, बी आर्मेचर प्रतिरोध बढ़ता है, सी आर्मेचर प्रतिक्रिया बढ़ता है, डी अपने अवशिष्ट चुंबकत्व वो खो देता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, वो अपना अवशिष्ट चुंबकत्व खो देता है। नेक्स्ट है, यदि डीसी शंट मोटर की फील्ड वायरिंग ओपन सर्किट में हो तो गति क्या होगा? ए चलना बंद हो जाएगा, बी मोटर सामान्य रूप से चलती है, सी धीमी गति से चलती है, डी बहुत तेज गति में चलती है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ये बहुत तेज गति में चलता है। अगला है, डीसी मोटर में सामान्य से ऊपर और नीचे दोनों गतियों को प्राप्त करने के लिए किस गति नियंत्रक विधि को लागू किया जाता है? तो ये लागू किया जाता है ए क्षेत्र नियंत्रण विधि, बी आर्मेचर नियंत्रण विधि, सी टैप फील्ड गति, डी वार्ड लियोनार्ड गति नियंत्रण। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी वार्ड नियोला वार्ड लियोनार्ड गति नियंत्रक।
नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, क्या प्रभाव है अगर चलने के दौरान चार बिंदु स्टार्टर प्रतिरोध कट ऑफ हो जाए, यानी चार बिंदु जो स्टार्टर है उसका प्रतिरोध कट ऑफ हो जाए तो क्या हो जाएगा? ए मोटर बंद हो जाएगा, बी धीमी गति से चलता है, सी बहुत तेज गति से चलता है, डी उल्टी दिशा में चलता है। तो इसका आंसर होगा बी, क्योंकि जब कट हो जाएगा तो वो धीमा गति में चलेगा। नेक्स्ट है, थ्री कला मोटर में वाइंडिंग के बीच कला विस्थापन होता है। ए नब्बे डिग्री, बी एक सौ बीस डिग्री, सी एक सौ अस्सी डिग्री, डी तीन सौ साठ डिग्री। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी एक सौ बीस डिग्री। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी एक सौ बीस डिग्री। नेक्स्ट चलते हैं, थ्री कला प्रेरण मोटर में किस गति को तुल्यकालिक गति कहा जाता है? ए शून्य भार गति, बी फुल लोड स्पीड गति, सी चुंबकीय क्षेत्र की गति को घुमाते हुए, डी स्टार्टर और रोटर के बीच सापेक्ष गति। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी चुंबकीय क्षेत्र गति को घुमाते हुए। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट दिया है, प्रभाव क्या होता है यदि संकेंद्रित वाइंडिंग के पूरा होने के स्लिप्ड फेज मोटर में कुछ स्लॉट बिना वाइंडिंग के जोड़े गए हैं? तो इसका ऑप्शन है ए नंबर है सामान्य रूप से काम करता है, बी गति में कमी, सी टार्क में कमी और डी बहुत तेज गति से दौड़ता है। तो इसका आंसर है option number C A sorry A सामान्य रूप से काम करता है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है, कौन सी मोटर आधी कुंडली वायरिंग की होती है? A mixer, B grinder, C छत का पंखा, डी मशीन वॉशिंग मशीन। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी छत का पंखा, वो आंधी कुंडली होता है क्योंकि एक एक गैप करके किया जाता है। नेक्स्ट है, डीसी जनरेटर का आर्मेचर प्रतिरोध बहुत कम क्यों है? आर्मेचर धारा कम करें, आर्मेचर वोल्टेज ड्रॉप को कम करें, सी कम वजन के साथ आर्मेचर चलाएं, डी आर्मेचर का तापमान कम करें। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर, इसका आंसर होगा option number B armature voltage को ड्रॉप कम करें। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है, कौन सी कुचालक सामग्री श्रेणी बी के कुचालक की है? यानी कौन सी सामग्री है जो कि श्रेणी बी का है? ए कंपास, बी बांस, सी फाइबर ग्लास, डी चमड़े का कागज। तो इसका आंसर है option number C fibre glass. Next चलते हैं। डीसी जनरेटर स्टार्टर के प्रतिरोध को शुरू करने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? A eureka, A eureka, B nichrome, C manganin और डी है कॉन्स्टेंटाइन। तो इसका आंसर होगा option number B nichrome. Next है और आज का अंतिम प्रश्न है, सर्किट में फ्यूज के अलावा थर्मल कटआउट का एसी सर, मोटर सर्किट में फ्यूज के अलावा थर्मल कटआउट का पर, उपयोग करने का उद्देश्य क्या है? ए भारी भार से रक्षा करना, बी हाई वोल्टेज से बचाव करना, सी लगातार ओवरलोडिंग की अनुमति, डी मृत शॉर्टकट से बचाएं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लगातार ओवरलोडिंग की अनुमति दें। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों को शेयर करें। साथ में मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आपको अब जो भी एग्जाम हो रहा है उसका एनालिसिस भी आपको पर डे मिलेगा। साथ साथ एग्जाम रिलेटेड जो भी एग्जाम सरकारी भर्ती और टेक्नीशियन भर्ती और साथ साथ अप्रेंटिस भर्ती का फॉर्म आएगा वो आपको पर डे इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा। जय।